मेरे प्रिय दोस्तों एवं शुभचिंतकों, कहाँ से शुरू करूँ मेरे समझ में नहीं आ रहा है। आज आप पेपर जो दिए हैं, निश्चित है कि यह इतना कठिन पेपर बनाने के पीछे आयोग का क्या मंशा है, यह हम में से किसी को समझ में नहीं आ रहा है। ये सिर्फ आप ही परेशान नहीं हैं, हम सब परेशान हैं। जितने लोग ऑनलाइन कोचिंग चलाते हैं वे भी परेशान हैं, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी परेशान हैं, सब लोग परेशान हैं कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, आज हुआ क्यों है ऐसा। दोस्तों, ये सच है कि टीजीटी के इतिहास में आज का पेपर सबसे कठिन पेपर था। ऐसा पेपर तो आज तक न कभी बना था और हमें लग रहा है कि न ही शायद कभी बनेगा। आप सब हतप्रभ होंगे, बहुत निराश होंगे। मैं आपकी निराशा को समझ सकता हूँ, मैं आपकी चिंता को समझ सकता हूँ कि आप में से कुछ लोग चार साल से इस वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे थे, कुछ लोग दो साल से, कुछ लोग तीन साल से, कुछ लोग कुछ महीने से, और सबको एक अपना विश्वास था कि चलो इस वैकेंसी में तो अपना एक सीट सुरक्षित कर ही लेना है। लेकिन दोस्तों, पिछला जो भी पेपर आया है, आप पिछले साल के पेपर्स को देखे भी होंगे, उसको बिल्कुल दरकिनार करके आयोग ने जो आज का क्वेश्चन पेपर बनाया है वह एलटी ग्रेड से भी ज़्यादा जटिल, ज़्यादा क्लिष्ट बनाया है। यह सीधे असिस्टेंट प्रोफेसर के स्तर का पेपर बनाया है। अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि इसके पीछे मंशा क्या थी आयोग का। जहाँ तक हम लोग कयास लगा रहे हैं, जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है कि इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है। मैं कट ऑफ की बात अभी मैं बाद में करूँगा, लेकिन इतना कठिन पेपर आया क्यों है, जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, चूँकि यह पेपर जिले स्तर पे हुआ था, पहले से सभी लोगों के मन में यह चल रहा था कि शायद यहाँ सेटिंग हो, हो सकता है कि जो कुछ लोग कह रहे थे कि जो तदर्थ शिक्षक इसमें फार्म डाले हुए हैं अपना कुछ सेटिंग करेंगे। हो सकता है, जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ कि आयोग की यही मंशा रही है कि पेपर इतना जटिल बना दिया जाए कि दुनिया का सर्वश्रेष्ठ धुरंधर साल्वर भी अगर बैठा दिया जाए परीक्षा में तो उसका भी माथा घूम जाएगा, उसके भी समझ में नहीं आएगा कि यार मैं करूं क्या। जबकि इस तरह से कभी पेपर आया ही नहीं है। तो मैं यही एक कयास लगा रहा हूं कि शायद यही हुआ होगा, क्योंकि इस पेपर में सीधे नियुक्ति होनी थी, इंटरव्यू इसमें था नहीं, इसी पर कट ऑफ बना करके और सीधे नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो ये सब सारी चीज़ें ध्यान में रख करके संभवतः सरकार ने ऐसा मंशा बनाया या फिर आयोग को ऐसा निर्देश दिया होगा कि कुछ ऐसा करें कि सुचितापूर्ण परीक्षा हो और कहीं कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, जहाँ तक दोस्तों कट ऑफ की बात है, पिछला कट ऑफ आप देखे होंगे कि 121 या 122 क्वेश्चन जो सही किए थे वहाँ से कट ऑफ नीचे आया हुआ था, यानी बहुत हाई मेरिट बनी हुई थी। लेकिन दोस्त इस बार अगर आप 90 से 100 के बीच में क्वेश्चन कर जाते कर जाते हैं, मैं जनरल रैंक की बात कर रहा हूँ, 90 से 100 के बीच में अगर आपका क्वेश्चन जा रहा है तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, इससे ज़्यादा मेरिट जाने की संभावना नहीं बन रही है। अगर कैटेगरी रैंक की बात करें तो 10 अंक और आप नीचे कर सकते हैं, यानी कि अगर आप 80 के आसपास हैं, 75-80 के इर्द गिर्द अगर आपका क्वेश्चन जा रहा है तो कुछ कुछ गुंजाइश बन सकता है कि आप इसमें सफल हो सकते हैं। दोस्तों अब इसके बारे में हम क्या कहें, आप सब लोग ने बहुत मेहनत किया, हम सब लोग मिलकर के मेहनत किए कि ताकि अपना एक सीट सुरक्षित हो जाए। लेकिन चलिए कोई बात नहीं है, निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हो सकता है ईश्वर को यही मंजूर था। एक नीचे पंक्ति मैं दिया हुआ हूँ, बीती ताही विसार दे आगे की सुध ले। अब पीछे मुड़कर देखने से कोई फ़ायदा नहीं है, जो हो चुका सो हो चुका। क्या मेरिट बनेगा, कितना मेरिट जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, वह ईश्वर पर छोड़ दीजिए, क्योंकि निश्चित है कि इस परीक्षा में भाग्य भी ज़्यादा काउंट करेगा। क्योंकि मैं विश्वास दिलाता हूँ या यूँ कहिए मैं चैलेंज करता हूँ कि पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर हल कर पाना किसी के बूते की बात नहीं है और दो घंटे के अंदर हर हल कर पाना तो संभव ही नहीं है। तो आप निराश न हो, आप हताश न हो। जो पहली बार परीक्षा दे रहे हैं ना, उनको लग रहा होगा कि अरे ये क्या हो रहा है, लेकिन जो बार बार परीक्षा दिए उनसे पूछिए कि वो कितने परेशान हैं कि एकदम बिल्कुल पेपर का पैटर्न ही चेंज हो चुका है। लेकिन दोस्तों रास्ते में अवरोध आते हैं, कोई बात नहीं, उसको ठोकर मारिए, आगे बढ़िए। आगे आपका लक्ष्य होना चाहिए पीजीटी का। पीजीटी का परीक्षा सत्रह अठारह तारीख में होने जा रहा है, सत्रह तारीख में, सत्रह तारीख में होने जा रहा है और इसका प्रश्न पत्र भी साइट पे आ गया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ तो डाउनलोड कर भी लिए होंगे। ठीक है, आप पूरा का पूरा फोकस अब पीजीटी पर लगाइए और वहां अपना एक सीट सुरक्षित कीजिए, क्योंकि हो सकता है शायद ईश्वर को यह मंजूर न रहा हो, ये आपको न देना चाहता हो, इसे बेहतर जगह देना चाहता हो, ये भी तो हो सकता है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो टीजीटी में सेलेक्ट नहीं हो पाते लेकिन पीजीटी में हो जाते हैं।
तो हो सकता है कि वहाँ आपका एक सीट सुरक्षित हो और ये चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं कि वहाँ सीट कम है, कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा, कुछ नहीं, कोई बात नहीं है। हम लोगों का काम अपना काम करना और फल देना ईश्वर के हाथ में है। हम लोग केवल कर्म कर सकते हैं। दोस्तों, कल से हम आपके अपने यूट्यूब पर यानी GYANKOSH Education पर काव्य शास्त्र का बहुत ही शानदार क्वेश्चन अपलोड करने जा रहे हैं। आप टोटल काव्य शास्त्र पर ध्यान दीजिए, जितना आप तैयारी किए हैं यही तैयारी आपका पीजीटी में भी काम आएगा। हाँ, ये है कि अब मैं इस चैनल से कुछ कठिन क्वेश्चन को मैं अपलोड करने जा रहा हूं। आप कमेंट करके बताएंगे क्या कठिन क्वेश्चन चाहिए आपको, क्योंकि पेपर तो ये बता रहा है कि मतलब आगे वाला समय क्या होगा, अब तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्वेश्चन कहाँ से आएगा, कैसे आएगा। अगर इसी लेवल से अगर वहाँ क्वेश्चन उठा दिया तो बहुत ही टफ लेवल का आपको तैयारी करना पड़ेगा। और जब कोई आप कठिन जब पेपर देखते हैं तो सोचते हैं यार इसको क्या क्या होगा हल करके, इतने कठिन लेवल का तो आता नहीं है। लेकिन यहाँ सारी भ्रांतियाँ आपकी दूर हो गई होंगी, पिछले सारे मानक ध्वस्त हो चुके हैं। तो इसलिए आप हमें कमेंट करके बताएंगे कि क्या काव्यशास्त्र से पाश्चात्य काव्यशास्त्र की मैं बात कर रहा हूँ, आपका भारतीय काव्यशास्त्र तो मैं पढ़ा दिया हूँ, उतना पढ़ लेंगे तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, सूत्रों पर ध्यान दे दीजिएगा कि किस सूत्र के कहने वाले कौन है या उसके रचयिता कौन है, ठीक है ना। और विशेष करके कथन पर ध्यान दीजिएगा कि देख रहे हैं कि इस परीक्षा में कितना कथन आया हुआ है, कितना सूत्र आया हुआ है, और पंक्तियों पर ध्यान दीजिएगा कि वो पंक्तियां किन किन मतलब कविताओं से या किन के रचनाओं से उद्धृत हैं या उसके रचयिता कौन है। इन सब चीज़ों पर फोकस कर लीजिएगा। बाकी जो बेसिक तैयारी आपका है आपका नुकसान नहीं है। आप मत समझिएगा कि हमने इतना मेहनत किया, इतना प्रयास किया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। दोस्तों, फ़ायदा हुआ है, नॉलेज कहीं जाता नहीं है, ठीक है ना। शायद ईश्वर के मंजूर हो कि आपको यहाँ न देकर कोई आपसे आपको इससे बेहतर जगह देने के लिए रखा हुआ हो, वो आपको इस छोटे से लेवल से ऊपर उठा करके कुछ बड़ा करना चाह रहा हो, आपके लिए वो जगह रखा हुआ हो। इसलिए ऐसा सोच करके हमेशा आगे बढ़ें और तैयारी करें। निराशा का भाव छोड़ दें, आप हतप्रभ होंगे। आपके दर्द को मैं समझ रहा हूँ, आपकी वेदना को मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैं आपके साथ हूँ दोस्तों। विश्वास कीजिए, अपने पर विश्वास कीजिए, फिर तैयारी में लग जाइए। एक सप्ताह बाद आपको पीजीटी का पेपर है और उसके लिए सारा कंटेंट मैं इसी तरह जैसे आप कंटेंट देखते गए उसे छोटा-छोटा कंटेंट मैं डालता चलूँगा और पर डे आपको एक दो वीडियो मिलेगा, निश्चित तक आपको सफलता मिलेगी। इन्हीं सब बातों के साथ आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, निराशा से बाहर निकलिए, आशा की ज्योति जगाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।